दोस्तों नमस्कार, आज हम एक बहुत ही छोटी लेकिन बहुत ही महतपूर्ण रेखा के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। यह उभरती है गुरू परवत पर और हमारी सफलता हमारे व्यक्तितुक के निधारण में एक महतपूर्ण भूमी का निभाती है। कैसे आए करते हैं विशलेशन। तो यह पहली उंगली तरजनी इंडेक्स फिंगर। इसके नीचे यह आपका गुरू परवत। गुरू परवत सुपिस्थि में हो। अच्छा उभार हो। वैल डवलप्ड हो। और यहां पर कोई नगेटिव साइन नहीं होना चाहिए। जब गुरू शुपिस्थि में है तो एक रेखा गुरू परवत पर उभरें। सीधी खड़ी होई या थोड़ी तिर्ची चाहे वो निकले जीवन रेखा से, चाहे निकले वो मस्च रेखा से, चाहे वो निकले उद्गम के इस्थान पर जीवन रेखा और मस्च रेखा के मिलने से एक कहरी रेखा से, कोई रेखा रिकले गुरू परवत पर पहुँच जाए। बहुत शुबह। लेकिन एक बात ध्यान रखना की एक ही रेखा हो, केवल एक रेखा गुरू परवत पर सीधी खड़ी या थोड़ा तिर्चा पन लिये हुए। जातक को बहुत ही महत कांग्शी, एमबीसियस बनाती है। जातक के बहुत सपने होते हैं, जातक आज जीवन तरक्की भी करता है, और कितना भी बुरा समय आ जाए, जातक का अप्यश कभी नहीं होगा, उसकी साख को बट्टा कभी नहीं लगेगा। और ये भी पक्का, अगर ये लाइन अव एमबीशन इस पस्ट है, गहरी, निर्दोश, तो चाहे विलम हो सकता है, लेकिन जातक के सभी जायस अपने अवश्य पूरा होंगे। लेकिन ध्यानक ना, गुरू परवत पर एक ही रेखा। अगर दो भर रही हों, तो ऐसे में जातक को अपने सपने पूरा करने में ज्यादा महत करने पर सकती है। अगर तीन हैं, अब जातक को मेहनत नहीं, संगर्ष करना पड़ेगा अपने सपनों को पूरा करने के लिए। अगर चार्द एम्बिशन लाइन दिखा दे रही हैं, तो बहुत शुब नहीं। अब ये भी संभावना कि जातक खूप प्रियास करें, मेहनत करें, संगर्ष करें। तो इस बात की परबल संभावना कि जातक को अपेक्ष सफलता ना मिले। निराशाई मिले, असफलताई मिले। लेकिन अगर एक ही लाइन है गुरू परबत पर तो निश्चित हो जाना आपके सभी जायस अपने अवश्य पूरा होंगे। जाए थोड़ा विलंब हो जाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद। झाल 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 झाल